हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है OpenSCAD कैसे डाउनलोड करते हैं, कैसे इंस्टॉल करते हैं विंडो के अंदर, वो देखेंगे। चलिए शुरू करते हैं। आप अपने लैपटॉप या पीसी के अंदर कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लीजिएगा। ब्राउज़र ओपन करने के बाद आप गूगल ओपन कर लीजिएगा। गूगल ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको टाइप करना है OpenSCAD और इंटर कर देना है। इंटर करते ही आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही OpenSCAD का ऑफिशियली वेबसाइट ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे डाउनलोड का टैब दिखेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं ये पेज ओपन हो जाएगा। बाकी ये लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा, या तो आप डिस्क्रिप्शन में जाकर लिंक को कॉपी कर लीजिएगा, अपने ब्राउजर के यूआरएल में पेस्ट कीजिएगा, इंटर कीजिएगा तो भी डायरेक्टली ये पेज ओपन हो जाएगा। ये पेज ओपन होने के बाद यहाँ पे आप देखिएगा मैक के लिए, विंडो के लिए, लाइनक्स के लिए, सबके लिए मिलेगा। आज का हमारा टॉपिक है विंडो, तो इसीलिए आपको विंडो के बारे में ही बताऊंगा। तो विंडो के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे सेकंड टैब दिखेगा विंडो के लिए, इसके नीचे आपको EXE डाउनलोड करने के लिए मिलेगा। 64 बिट के लिए भी मिलेगा, 32 बिट के लिए भी मिलेगा। आप अपने सिस्टम या लैपटॉप के अंदर जिसके अंदर आपको इंस्टॉल करना है वो चेक कर लीजिएगा। यदि 32 बिट होगा तो 32 बिट का EXE डाउनलोड कीजिएगा, यदि 64 बिट का होगा तो 64 बिट का EXE डाउनलोड कीजिएगा। यदि आपको नहीं पता कौन सा बिट, चलिए वो भी बता देता हूँ आपको कैसे चेक करते हैं। तो आपको क्या करना है, डेस्कटॉप के ऊपर जाना है। डेस्कटॉप के ऊपर दिस पीसी या माई कंप्यूटर के ऊपर आपको राइट क्लिक कर देना है। राइट क्लिक करके प्रॉपर्टी के ऊपर जाना है। प्रॉपर्टी के ऊपर जाने के बाद आपको क्या करना है, सिस्टम टाइप के अंदर यहाँ पे देख लीजिएगा, यदि 32 बिट लिखा होगा तो 32 बिट का EXE डाउनलोड कीजिएगा, यदि 64 बिट होगा तो 64 बिट का EXE डाउनलोड कीजिएगा। मेरे केस में 64 बिट का है, इसीलिए आपको 64 बिट का EXE डाउनलोड करके इंस्टॉल करके दिखाऊंगा। यदि आपके केस में 32 बिट होगा तो सेम तरीके से आप 32 बिट का EXE डाउनलोड करके आप इंस्टॉल कर लीजिएगा। चलिए अभी इसको क्लोज करता हूँ, फिर से ब्राउजर के ऊपर जाते हैं। ब्राउजर के ऊपर जाने के बाद आपको क्या करना है, यदि आपके केस में 32 बिट का EXE होगा तो 32 बिट का EXE डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे क्लिक करना है। यदि मेरे केस में 64 बिट का EXE डाउनलोड करना है, इसलिए मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा। क्लिक करते हैं ये पेज ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद आपको क्या करना है, पाथ सेलेक्ट कर लीजिएगा जहाँ भी EXE को आप सेव करना चाहते हैं और सेव कर लीजिएगा। सेव होने के बाद आपको क्या करना है, EXE के ऊपर राइट क्लिक कर देना है। राइट क्लिक करने के बाद आपको प्रॉपर्टी के ऊपर जाना है, यहाँ पे अनब्लॉक को टिक कर दीजिएगा, अप्लाई कीजिएगा, ओके कर दीजिएगा। ओके करने के बाद आपको क्या करना है, इसके बाद इसको इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने के लिए EXE के ऊपर आपको डबल क्लिक करना है, या नहीं तो EXE के ऊपर राइट क्लिक करके ओपन कर सकते हैं, या नहीं तो रन एज एडमिनिस्ट्रेटर कर सकते हैं। तीनों चीज में से कोई भी एक चीज आप कर लीजिएगा। करते हैं ये विंडो आ जाएगा। ये विंडो आने के बाद आपको क्या करना है, जस्ट इंस्टॉल पे क्लिक करना है। इंस्टॉल पे क्लिक करते ही ये इंस्टॉल हो जाएगा। इंस्टॉल होने के बाद ये विंडो आ जाएगा। आपको क्या करना है, यहाँ से क्लोज कर देना है। ये हमारा अब OpenSCAD इंस्टॉल हो चुका है। चलिए अब इसको चेक करते हैं कि जो अभी इंस्टॉल किया है वो प्रॉपर काम करता है या नहीं करता है। तो चेक करने के लिए आपको क्या करना है, सर्च बार में जाकर यहाँ पे टाइप कीजिएगा ओपन ओपी टाइप करते हैं आपके स्क्रीन पे आ जाएगा OpenSCAD. इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं आप देख रहे हैं OpenSCAD ओपन हो चुका है। यहाँ से आप न्यू कर सकते हैं, यदि पहले से प्रोजेक्ट बना हुआ है तो ओपन कर सकते हैं। बेसिक पे क्लिक करना है तो एग्जाम्पल के लिए आप यहाँ से देख सकते हैं, नहीं तो न्यू पे क्लिक करके आप इस तरह से ओपन कर सकते हैं। ये प्रॉपर कोडिंग का सॉफ्टवेयर, कोडिंग के थ्रू आप थ्री ऑब्जेक्ट बना सकते हैं। यही आज का हमारा टॉपिक था। फिर भी आपको डाउनलोड या इंस्टॉलेशन में कोई प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं आपको जरूर हेल्प करूंगा। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.